Rajasthan विधानसभा चुनाव में बहुत कम समय बचा है। ऐसे में सभी पार्टियां जीत के लिए पूरा जोर लगा रही है। वहीं सत्ता पर काबिज कांग्रेस सरकार रिपीट करने का दावा कर रही है तो बीजेपी भी चुनाव जीतने की बात कह रही है। ऐसे में सितंबर महीने में दो सर्वे सामने आए। इन सर्वे में बीजेपी की वापसी थोड़ी कठिन होती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि यह ओपिनियन पोल था, नतीजे आने के बाद देखना होगा यह कितना सटीक बैठते हैं। आइए आपको सितंबर में हुए दो ओपिनियन पोल का डेटा बताते हैं। सर्वे ने पार्टियों की नींद उड़ा दी है। दोनों सर्वे में आए नतीजे ने बीजेपी के लिए परेशानी बढ़ा दी है, क्योंकि इन नतीजों में बीजेपी के लिए सत्ता तक पहुंचने की राह आसान नहीं नजर आ रही है। दोनों ओपिनियन पोल में कांग्रेस पार्टी सत्ता पर फिर से काबिज होती हुई दिखाई दे रही है। Dot M I N S poll strat ने एक से तेरह सितंबर के बीच सर्वे किया। सर्वे के मुताबिक राजस्थान में सत्ता परिवर्तन होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। इसका मतलब है कि कांग्रेस की सरकार रिपीट होने की संभावना है। सर्वे में यह भी बात सामने आई है कि 2023 के विधानसभा चुनाव में कुल 200 सीटों में से कांग्रेस को सत्तानवे से 105 सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं बीजेपी को नवासी से सत्तानवे और बीएसपी को शून्य से चार सीटें मिलने की संभावना है। वहीं आईएएनएस पोल स्ट्रैट के सर्वे में राजस्थान के 38 प्रतिशत लोगों ने सीएम ashok gehlot को अपना फेवरेट नेता बताया। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे दूसरे नंबर पर रही। 26 फीसदी लोगों ने उन्हें अपनी पसंद बताया है। sachin pilot तीसरे स्थान पर हैं। उन्हें 25 फीसदी लोगों ने अपना फेवरेट नेता माना है। डॉट शुक्रवार को टाइम्स now Navbharat ETG के सर्वे की रिपोर्ट ने बीजेपी के फिर टेंशन बढ़ा दी। सर्वे के अनुसार राजस्थान में भाजपा व कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर रहेगी। सर्वे में दोनों पार्टियों को बयालीस प्रतिशत से अधिक वोट शेयर हासिल करती ही नजर आ रही है। सर्वे के अनुसार भाजपा को पचानवे से 105 सीटें मिलने की उम्मीद है, जबकि कांग्रेस को इक्यानवे से 101 सीटें मिलने की संभावना है। दोनों पार्टियों के बीच वोट शेयर में शून्य दशमलव छह शून्य प्रतिशत से भी कम का अंतर है। वहीं अन्य पार्टियों को 15 प्रतिशत वोट शेयर के साथ तीन से छह सीटें आने की उम्मीद है। टाइम्स now के सर्वे के अनुसार मारवाड़ में भाजपा कांग्रेस के मुकाबले बेहतर करती नजर आ रही है। भाजपा को 30 से 32 सीट पर जीत मिल रही है, जबकि कांग्रेस 27 से 29 सीट पर सीमित रही है। इसी तरह से मेवाड़ में दोनों के बीच बराबर का मुकाबला देखने को मिल रहा है। कांग्रेस और बीजेपी को 20 से 22 सीट मिलती नजर आ रही है।
वहीं हाड़ौती की बात करें तो बीजेपी 8 से 10 सीट पर जीत रही है, जबकि कांग्रेस को 7 से 9 सीटों पर जीत मिलती दिखाई दे रही है। शेखावाटी की बात करें तो शेखावाटी में बीजेपी को 10 से 12 सीटों पर जीत मिल रही है, जबकि कांग्रेस को 9 से 11 सीटों पर जीत मिलती दिख रही है। ऐसे में साफ है कि Rajasthan में भाजपा व कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर होगी। डॉट अक्टूबर में सभी पार्टियां अपने उम्मीदवारों की घोषणा करेगी। ऐसे में जनता अपने पसंद के उम्मीदवारों और उनके चेहरे पर भी वोट करेगी, जिससे आंकड़े प्रभावित होंगे। अक्टूबर में अगर कोई ओपिनियन पोल सामने आता है तो स्थिति बदली नजर आ सकती है, क्योंकि अब पोल उम्मीदवारों की स्थिति के साथ पार्टी के टिकट वितरण पर भी निर्भर करेगा।